हेलो दोस्तों, welcome back. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे electrificfield के किसी मल्टीपल चार्ज का कोई सिस्टम है तो उसमें हम नेट electrifield को किस तरीके से काउंट करेंगे। तो जैसा कि हम पढ़ चुके हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन यानी कि अध्यारोपण का सिद्धांत, तो उसके अकॉर्डिंग हमने फोर्स निकालना सीखा था। हमने सीखा था कि कई सारे चार्जेस का जब सिस्टम होता है तो उस पर हम फोर्स किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। ठीक उसी तरीके से प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को हम electrificfield के केस में भी अप्लाई करेंगे। तो लेट सपोज़ हमने यहाँ पर डिफरेंट चार्जेस ले लिए। सपोज़ यहाँ पर ये Q1 है हमारे पास, ये Q2 है, ये Q3 है एंड सो ऑन। हमने कई सारे चार्ज हमने यहाँ पर ले लिए हैं और ये एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है हमारे पास यहाँ। तो इस टेस्ट चार्ज पर ये Q1, Q2, Q3 ये सब electrificfield अप्लाई करेंगे। क्योंकि सबकी नेचर सेम है तो इस पर फोर्स भी अप्लाई होगा। फोर्स की डायरेक्शन जब सेम नेचर है तो ये इधर बाहर की तरफ रहेगा इसकी वजह से, और Q2 की वजह से फोर्स इधर रहेगा, Q3 की वजह से फोर्स इधर रहेगा। ठीक। और जो हमने बात की थी सुपरपोजिशन में कि जो फील्ड की डायरेक्शन होती है वो फोर्स की डायरेक्शन के अलोंग ही होती है जब सेम टाइप के चार्जेस होते हैं। तो यहाँ पर नेचर ऑफ चार्जेस सेम है, तो यहाँ पर जो फील्ड की डायरेक्शन, जो फोर्स की डायरेक्शन होगी वही क्या होगी, सेम फील्ड की डायरेक्शन। तो हमने यहाँ पर वही सेम फील्ड की डायरेक्शन ले रखी है कि Q1 की वजह से जो फील्ड डेवलप होगी वो इस पर बाहर की तरफ होगी, जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं हम। सेम उसी तरीके से यहाँ पर Q2 की वजह से फील्ड डेवलप होगी और सेम उसी तरीके से Q3 की वजह से डेवलप होगी फील्ड। तो जब हम इस पर्टिकुलर टेस्ट चार्ज पर नेट electrificfield कैलकुलेट करेंगे तो जो भी electrificfield हमें यहाँ मिली है डिफरेंट पर्टिकुलर डिफरेंट चार्जेस से, तो उन सबको हम क्या करेंगे, उन सबका हम वेक्टर सम ले लेंगे। और वेक्टर सम लेना बहुत आसान है। क्या करेंगे, हम सबकी वेक्टर फॉर्म कैलकुलेट कर लेंगे और उसको हम ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर नेट electrificfield जो देखी वो हमें मिल गई है E1 plus E2, इन सब के हमने वेक्टर फॉर्म कैलकुलेट करके उसको हमने ऐड किया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बारे में, electric field lines के बारे में। तो electric field lines क्या है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं कि electric field lines एक ऐसा हम हाइपोथेटिकल एक कर्व मान लेते हैं कि उस कर्व से हर पॉइंट पर अगर हम किसी भी पॉइंट पर एक टेंजेंट लाइन ड्रॉ करें तो वो टेंजेंट लाइन यानी कि स्पर्श रेखा हम ड्रॉ करें तो वो स्पर्श रेखा उस पर्टिकुलर पॉइंट पर electrificfield की डायरेक्शन को बताएगा। सपोज that जैसे हमने यहाँ पर एक एग्जांपल लिया हुआ है, इसके बारे में हम इसके साथ डिस्कशन करें तो ये हमने एक एग्जांपल लिया हुआ है, ये हमने पर्टिकुलर P1 एक कर्व माना है और एक ये पी टू कर्व माना है। तो इसके किसी भी पॉइंट पर हम जब एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, एक स्पर्श रेखा खींचेंगे, तो वही स्पर्श रेखा की डायरेक्शन उसकी फील्ड की डायरेक्शन देगी हमें। तो यहाँ पर ये डायरेक्शन हमें मिल गई है और यही डायरेक्शन इसकी किसकी होगी, electric field की डायरेक्शन यहाँ पर होगी। अच्छा, एक बात हम देख सकते हैं यहाँ पर कि जो सरफेस डेंसिटी है किसी भी, यानी कि पृष्ठ घनत्व जो है, तो वो उसकी electric field इंटेंसिटी को डिनोट करेगा कि जिसकी जितनी ज़्यादा पृष्ठ घनत्व होगा उसकी इंटेंसिटी electric field लाइन की उतनी ही ज़्यादा होगी। या फिर हम ये कह सकते हैं कि जहाँ पर electric field लाइन डेंस होंगी यानी कि सघन होंगी तो वहाँ पर electric field की इंटेंसिटी, तीव्रता क्या होगी, ज़्यादा। और जहाँ पर electric field लाइन दूर दूर होंगी यानी कि विरल होंगी तो वहाँ पर electric field की जो इंटेंसिटी है वो क्या होगी, कम होगी। जैसा ये पर्टिकुलर एरिया हम ले लें एक और एक ये पर्टिकुलर एरिया ले लें, तो यहाँ पर electric field लाइन बहुत पास पास है, डेंसली अरेंज्ड है, तो यहाँ पर electric field इंटेंसिटी ज़्यादा है, ज़्यादा इंटेंसिटी है यहाँ। जबकि यहाँ की बात करें तो यहाँ पर electric field लाइन का आपस में दूर दूर है, तो यहाँ की बात करें यहाँ पर electric field इंटेंसिटी क्या होगी, कम होगी। अब आगे हम बात कर रहे हैं कि electric field लाइंस की क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं, क्या-क्या विशेषताएं विद्युत क्षेत्र रेखाओं की होती हैं। तो इसकी कुछ क्वालिटी हैं चार पांच, उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। ये बात हम पहली जो क्वालिटी है वो बात कर चुके हैं कि electric field लाइंस जो होती हैं वो पॉजिटिव से स्टार्ट होंगी और नेगेटिव की तरफ को जाएंगी। उनका जो इनिशिएशन होगा, स्टार्टिंग होगी, वो पॉजिटिव से होगा। या फिर हम ये कह सकते हैं कि अगर सिंगल चार्ज है, आई मीन मोनोपोल चार्ज है, तो उस केस में हम ये कह सकते हैं कि ये जो फील्ड लाइंस हैं वो या तो इन्फानाइट तक जाएंगी या फिर इन्फानाइट से आती हुई महसूस होंगी। सपोज that यहाँ पर हमने पॉजिटिव चार्ज को कंसीडर करें तो जैसा कि हम जानते हैं कि पॉजिटिव चार्ज से electric field लाइंस बाहर को निकलती हैं, तो देखो ये पॉजिटिव चार्ज से electric field लाइंस बाहर को निकल रही हैं, ये फील्ड लाइन बाहर को निकल रही हैं, तो अब ये सिंगल ही चार्ज है तो इसकी ये फील्ड लाइन इन्फानाइट तक जाएंगी, अप टू इन्फानाइट। ठीक उसी तरीके से ये नेगेटिव चार्ज है तो इसमें फील्ड लाइन अंदर की तरफ जा रही है, और लेकिन ये आती हुई कहाँ से महसूस होंगी कि ये आती हुई लगेंगी कि ये इन्फानाइट से आ रही हैं। तो ये बात हम देख सकते हैं कि यदि आवेश एकल है, एक सिंगल आवेश चार्ज है, या तो पॉजिटिव इधर और निगेटिव, तो उसमें जो electric field लाइन है वो इन्फानाइट से आती हुई महसूस होंगी या फिर इन्फानाइट को जाती हुई महसूस होंगी।
दूसरी क्वालिटी है यहाँ पर हम देख रहे हैं electric field lines की, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की। तो electric field लाइन कभी भी एक दूसरे को काटती नहीं, कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, ठीक है। अच्छा, बात आता है कि ऐसा क्यों होता है भाई, ऐसा क्यों, क्यों नहीं करती इंटरसेक्ट? तो एक थोड़ा सा प्रैक्टिकली यहाँ पर लॉजिकली अप्रोच है कि जैसे हम सपोज that दो electric field लाइंस, ये, ये इस तरीके से बनाया हमने, ये इनको काटा, एक electric field लाइन ये थी, एक इलेक्ट्रिक, दूसरी electric field लाइन ये थी। तो यहाँ तक तो बात सही है कि यहाँ पर electric field लाइन ठीक है, एक सिंगल है, लेकिन इस पर्टिकुलर पॉइंट जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, मतलब जिस पॉइंट पर, जिस बिंदु पर ये दोनों एक दूसरे को काट रही हैं, तो उस बिंदु पर दो इलेक्ट-, electric field की दो डायरेक्शन हो जाएंगी। एक तो इस वाली electric field की वजह से डायरेक्शन होगी और एक इस वाली electric field की वजह से डायरेक्शन होगी। तो किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर electric field की कभी भी दो डायरेक्शन नहीं हो सकती। electric field एक पॉइंट पर एक ही डायरेक्शन शो करेगा। तो ये प्रैक्टिकली लॉजिकली पॉसिबल नहीं है, इसलिए हम कहते हैं कि दो electric field लाइंस कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती, एक दूसरे को काटती नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास तीसरा पॉइंट है। तो तीसरा पॉइंट को हम देख सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग हम ये बात जानते हैं कि जब दो सिमिलर टाइप के चार्जेस होंगे, चाहे वो दोनों पॉजिटिव हो चाहे दोनों नेगेटिव हो, अगर सिमिलर टाइप के चार्जेस हैं तो उनके बीच क्या होगा, रिपल्शन। तो रिपल्शन होने का मतलब क्या है कि उनके बीच जो electric field है वो भी एक दूसरे को क्या करेगी, रिपेल। और अगर अपोजिट चार्ज है, विजातीय चार्ज हम कह सकते हैं अपोजिट चार्ज को विजातीय चार्ज, तो वो चार्ज एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट। तो अट्रैक्ट होने का मतलब क्या है कि उनकी जो electric field है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो ये बात बताई गई कि जब सिमिलर टाइप के चार्ज होंगे तो उनकी जो electric field कुछ इस तरीके से अरेंज होगी कि वो एक दूसरे को रिपेल, प्रतिकर्षित करती हुई महसूस होंगी। और जबकि सिमिलर टाइप के चार्ज होंगे, सॉरी डिसिमिलर टाइप के चार्ज होंगे, अपोजिट टाइप के चार्ज होंगे, विपरीत चार्ज होंगे, तो उनके बीच की जो electric field लाइन है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हुए, आकर्षित करते हुए रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। जैसे हम यहाँ पर देख लें एग्जाम्पल बताओ कि हमने एक पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर लिया है और एक ही निगेटिव, तो पॉजिटिव चार्ज से फील्ड बाहर को निकलेगी और यही फील्ड निगेटिव चार्ज में किधर को जाती है, अंदर की तरफ। तो ये फील्ड लाइन कुछ इस तरीके से बनेगी क्योंकि ये दूसरे को, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हुए भी दिखा रही हैं। ठीक उसी तरीके से हम यहाँ बात कर लें, ये हमने सिमिलर टाइप के चार्जेस लिए हैं, तो सिमिलर टाइप के चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो उनकी फील्ड लाइंस भी एक दूसरे को रिपेल करेंगे। देखो दूर जाते हुए महसूस हो रही है इससे, ये देखो ये दूर जाते हुए महसूस हो रही है। तो इस तरीके से ये बात हम यहाँ से समझ सकते हैं।
नेक्स्ट हमारा है पॉइंट इससे रिलेटेड कि जो electric field lines होती हैं वो हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होंगी, ऑलवेज। इस बात को याद रखना है हमें, भूल कर भी नहीं भूलना है, गलती से भी हम भूल नहीं सकते इस बात को। ये जो तीन चार बातें हैं इन्हें हमेशा याद रखना है। सोते हुए से भी कोई पूछ ले तो हम ज़रूर ज़रूर बता दें उसे। अगर कोई पूछ ले कि भाई प्रॉपर्टीज़ बताओ electric field lines की, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की गुण बताओ, तो ये बातें हमें भूलना नहीं है किसी भी हालत में, क्योंकि ये बहुत छोटी बातें हैं लेकिन इनसे क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ से डिस्टर्ब होने की चांसेस रहते हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास चौथा, वो ये है कि electric field lines हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होंगी। कैसी भी सरफेस हो, बस ध्यान रखना है कि उस सरफेस के हमेशा कैसी बनाना है, हमें परपेंडिकुलर बनाना है, ठीक है। और किसी भी कंडक्टर में electric field lines उसके अंदर नहीं रहती हैं। कोई भी कंडक्टर होता है तो electric field lines उसके अंदर नहीं रहती हैं, ये बात भी ध्यान रखना है। लेकिन ये बात मैं बता रहा हूँ कंडक्टर के लिए, चालक के लिए, और किसी के लिए बात नहीं कर रहे हैं हम। ये बात सिर्फ हो रही कंडक्टर के लिए कि electric field lines उसके अंदर, उसके इनसाइड में नहीं जाती हैं, ठीक है। और पहली बात क्या थी कि भाई उसकी सरफेस के हमेशा electric field lines क्या होंगी, परपेंडिकुलर होंगी। जैसे कोई भी सरफेस मान ली, यहाँ पर हम और टेढ़ी मेढ़ी सरफेस मान लें तो उस पर्टिकुलर स्मॉल एरिया ले लेंगे, उस स्मॉल एरिया की वजह से इसकी परपेंडिकुलर फील्ड लाइंस होंगी। अब यहाँ पर हम ले लें तो ये वाला एरिया हमारे पास इसके परपेंडिकुलर हो जाएगी, ये वाला एरिया ले लें तो इसके परपेंडिकुलर हो जाएगी। तो हमें ये ध्यान रखना है कि सरफेस के हमेशा परपेंडिकुलर ही रखना है। अगर हम इस सरफेस के अकॉर्डिंग ले लें तो इसके परपेंडिकुलर इस तरीके से हो जाएगी, इसके परपेंडिकुलर लेना चाहें तो ये बन जाएगी। तो किसी भी सरफेस के ये क्या होगी, उसके परपेंडिकुलर होती हैं electric field lines. Next हमारे पास जो हम बात ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि ये कभी भी क्लोज लूप का फॉर्मेशन नहीं करती, कभी भी electric field line close loop का फॉर्मेशन नहीं करेंगी, ये बात भी हमेशा ध्यान रखना है। और ये क्लोज लूप का फॉर्मेशन ना होने की वजह होती है इसकी कंजर्वेटिव प्रॉपर्टी, संरक्षणात्मक प्रवृत्ति जो होती है उसकी वजह से ये क्लोज लूप या कभी भी बंद लूप का फॉर्मेशन नहीं करेंगी। हमने बात की थी कि समांतर और असमान विद्युत क्षेत्र के बारे में। तो समान विद्युत क्षेत्र क्या है कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर जो electric field है वो हमेशा क्या रहे, कांस्टेंट। देखो यहाँ पर देखो कि electric field लाइन की डायरेक्शन तो सेम है ही, साथ में उनका मैग्नीट्यूड भी सेम है। देखो मैग्नीट्यूड भी सेम है, मैग्नीट्यूड का मतलब है कि उनका परिमाण भी सेम है। यहाँ पर परिमाण सेम हो सकता है लेकिन इनकी डायरेक्शन क्या है, अलग अलग। देखो इसकी डायरेक्शन इधर है, एक की डायरेक्शन इधर है। तो भाई यहाँ electric field क्या है, वेक्टर क्वांटिटी। तो वेक्टर क्वांटिटी सेम तभी हो सकती है जबकि उसके दोनों चीज़, यानी कि उसका मैग्नीट्यूड और उसकी डायरेक्शन दोनों सेम हो, तभी तो वो क्वांटिटी सेम रहेगी। तब यहाँ पर हमें साफ-साफ दिख रहा है कि भैया डायरेक्शन इसमें सेम है, क्वांटिटी और इसके मैग्नीट्यूड भी सेम है, तो ये तो यूनिफॉर्म फील्ड हो गई, ठीक है, समांतर electric field हो गई। लेकिन यहाँ पर मैग्नीट्यूड भले सेम हो सकता है, लेकिन उनकी डायरेक्शन क्या है, अलग-अलग, तो इसको हम कभी भी समांतर electric field नहीं कहेंगे। तो ये थी हमारे पास प्रॉपर्टी electric field lines की। अब हम थोड़ा सा जनरल डिस्क्रिप-, जनरल हम यहाँ पर डिस्कशन करते हैं एरिया वेक्टर को लेकर के। तो एरिया वेक्टर क्या चीज़ है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसे कि हम पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा शायद याद हो कि किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट हम इस तरीके से करते हैं कि कोई भी वेक्टर है, सपोज that हम ए वेक्टर ले ले रहे हैं, तो ए वेक्टर के पास दो क्वांटिटी होंगी, दो चीज़ें होंगी, एक तो उसके पास मैग्नीट्यूड होगा और साथ में उसकी डायरेक्शन, और डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है यूनिट वेक्टर। कोई भी वेक्टर हम ले लें, हम वेक्टर चैप्टर में इस बात को पढ़ा होगा इलेवेंथ में, क्या होता है भैया, क्या होता है, होता यह है कि कोई भी वेक्टर है तो उसके पास दो चीज़ें होंगी। वेक्टर क्वांटिटी दो चीज़ों से मिलकर बनती है कि एक तो उसके पास मैग्नीट्यूड होना चाहिए और साथ में उसके पास क्या होना चाहिए, डायरेक्शन। यहाँ पर जो मॉड है वो मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करता है और जो यूनिट वेक्टर है वो रिप्रेजेंट करता है डायरेक्शन के लिए। तो उसी तरीके से हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे एरिया वेक्टर के लिए। तो बस यही डिस्कशन करना है कि भाई इसका ज़रूरत भी पड़ती है, क्योंकि जो भी हम न्यूमेरिकल्स वगैरह देखेंगे तो उसमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। आगे आने वाले टाइम में जब हम फ्लक्स पढ़ेंगे तब एरिया वेक्टर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हमें पड़ेगी, इसलिए हम इसका डिस्कशन करेंगे। तो क्षेत्रफल सदिश एरिया वेक्टर की हम बात कर रहे हैं, तो इसको रिप्रेजेंटेशन हम यहाँ से डी ए से करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर एक स्मॉल सरफेस एरिया लेंगे, स्मॉल एरिया, जैसे ये वाला जो स्क्वायर दिख रहा है आपको, ये हमने एरिया लिया है, तो इस स्मॉल एरिया लिया है तो उसके लिए हम यहाँ पर वेक्टर क्या लेंगे, डी ए वेक्टर, और जो यूनिट वेक्टर ए है वो रिप्रेजेंट कर रहा है इसकी डायरेक्शन को, ठीक है। तो देखो हमने यहाँ बात की थी कि कोई भी वेक्टर रिप्रेजेंट करने के लिए उसका मैग्नीट्यूड चाहिए, साथ में उसका यूनिट वेक्टर, कोई भी वेक्टर हो, तो एरिया वेक्टर का मैग्नीट्यूड भी हमने लिया है यहाँ पर और उसकी डायरेक्शन भी यहाँ पर कंसीडर की है। अब हम बात कर रहे हैं विद्युत फ्लक्स यानी electric flux फाई को हम देखेंगे। तो भैया फ्लक्स कोई भी हो, चाहे विद्युत फ्लक्स हो चाहे चुंबकीय फ्लक्स हो, किसी भी तरीके का फ्लक्स हो, तो फ्लक्स एक्चुअल में होता है कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया से, किसी भी पर्टिकुलर, किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्रफल से परपेंडिकुलर electricfield या electrificfield की जितनी लाइन जाएंगी, जितनी लाइन उस पर्टिकुलर क्षेत्रफल से पास होंगी, वही क्या कहलाएगा, उसका electric flux, इसका फ्लक्स कहलाएगा। एक बार फिर से देखते हैं कि किसी भी एरिया से उसकी फील्ड लाइन, किसी भी क्षेत्रफल से जितनी फील्ड लाइन उसके अंदर से पास होंगी वही उसका क्या कहलाएगा, फ्लक्स। तो हम फ्लक्स को रिप्रेजेंट करते हैं electric field लाइन, जैसे electric flux की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, विद्युत फ्लक्स। तो विद्युत फ्लक्स क्या है कि किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्रफल से, किसी भी पर्टिकुलर एरिया से जितनी electric field लाइन पास होंगी तो उनका मल्टीप्लिकेशन क्या कहलाएगा, फ्लक्स। सपोज that ये हमने एक एरिया ले लिया और इससे इतनी सारी electric field लाइन पास हो रही है, तो इसका फ्लक्स बन जाएगा हमारे पास। सपोज that इसका एरिया है ए और यहाँ से electric field लाइन ये पास हो रही है, तो फ्लक्स बनेगा ई डॉट ए। ठीक है, तो हम इसको बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि किसी भी क्षेत्र में स्थित किसी पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स जो होता है वो विद्युत क्षेत्र सदिश यानी कि electric field वेक्टर और क्षेत्रफल सदिश यानी कि एरिया वेक्टर के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है, गुणनफल के बराबर होता है। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि ये तो एक डेफिनेशन हो गई, लेकिन हम और चीज़ों को समझने के लिए ये बात कह सकते हैं कि किसी भी एरिया से, किसी भी एरिया या क्षेत्रफल से परपेंडिकुलर जो फील्ड गुजरेगी वही क्या कहलाएगी, उसका फ्लक्स कहलाती है। अब बात कर रहे हैं यहाँ पर कि फ्लक्स किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। तीन फैक्टर्स हैं जिन पर फ्लक्स डिपेंड करता है। पहला, यहाँ से यहाँ साफ बात दिख रही कि electric flux equals to E vector dot area vector, यानी कि electric field vector into area vector. तो यहाँ दिख रहा है कि फ्लक्स एक तो हमें electric field वेक्टर पर डिपेंड करेगा और साथ में एरिया वेक्टर पर डिपेंड करेगा। ठीक है, लेकिन एक चीज़ जो यहाँ पर छुपी हुई है वो क्या है, वो इन दोनों के बीच का एंगल, क्योंकि हम जानते हैं पहले से कि दो वेक्टर का जब डॉट प्रोडक्ट होता है ए डॉट बी, वो उस क्या होता है, A vector dot B vector क्या होता है, ए बी कॉस थीटा, ये होता है उनका डॉट प्रोडक्ट। तो ठीक इसी तरीके से ई वेक्टर और ए वेक्टर का जब हम डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो ये हमें क्या मिलेगा, phi equals to E dot area vector. तो हमें क्या मिलेगा यहाँ पर भाई, ई वेक्टर को और ई डॉट ए वेक्टर को हम लिख सकते हैं ई ए कॉस थीटा।
तो भैया यहाँ पर ये कॉस थीटा है, ये क्या है कि ई और ए यानी कि electrifield और एरिया के बीच का एंगल है। तो इन तीन चीज़ों पर फ्लक्स डिपेंड करेगा, एक तो ई यानी कि electrifield, एक एरिया वेक्टर और साथ में उन दोनों के बीच का क्या एंगल बन रहा है, तो उस तीनों फैक्टर पर ये डिपेंड करने वाला है। अच्छा, electric flux, हाँ ये बात है कि electric flux जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है, ठीक है। तो ये भी बात हमें ध्यान रखना है। जैसा कि हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है, ये पर्टिकुलर एरिया है, इस पर्टिकुलर एरिया से ये फील्ड, इस एरिया का एरिया वेक्टर हम लेंगे तो हम एरिया वेक्टर हमेशा उस एरिया के क्या कर लेते हैं, परपेंडिकुलर। ये हमें एरिया वेक्टर मिल गया और फील्ड की डायरेक्शन ये है, फील्ड की डायरेक्शन ये है, तो ये एरिया वेक्टर मिला, ये फील्ड की डायरेक्शन मिली। अब इन दोनों के बीच का एंगल हमने कंसीडर कर लिया कि ये थीटा एंगल है, तो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा भाई, फ्लक्स क्या मिल जाएगा, ई ए कॉस थीटा, ये हमें फ्लक्स मिलेगा। हम और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं फ्लक्स के लिए, जैसे सपोज that ये एरिया है और फील्ड लाइन इधर इसके ऊपर से नीचे से जा रही है, तो हमने क्या बात की थी कि किसी भी एरिया के अंदर से जाने वाली फ्लक्स लाइन होंगी वही फ्लक्स को डिपेंड, वही फ्लक्स को रिप्रेजेंट करेंगी। तो इसमें ये बात आप देख सकते हैं कि यहाँ एरिया से क्या कोई फील्ड लाइन अंदर को जा रही है, नहीं जा रही है, तो यहाँ पर फ्लक्स जो होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा, ज़ीरो। इस तरीके से समझ में नहीं आ रहा है तो हम फॉर्मूले से यूज़ कर सकते हैं। जैसे सपोज that यही वही सेम एरिया है इसका ए और इसके ऊपर से फील्ड लाइंस जा रही हैं, तो इसका एरिया वेक्टर किधर को बनेगा, इसके परपेंडिकुलर हमेशा बनता है ए, और फील्ड की डायरेक्शन ये है, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर, तो दोनों के बीच एंगल कितना होगा, 90 डिग्री। तो यहाँ से हम फ्लक्स निकाल सकते हैं, flux equals to E A cos theta. बताओ ई जो भी होगा, ए जो भी होगा दिया हुआ, कॉस थीटा, कॉस 90 और कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। कॉस 90 की वैल्यू ज़ीरो, तो ये पूरा टर्म क्या हो गया, ज़ीरो। तो यहाँ पर फ्लक्स हमें क्या मिल जाएगा, ज़ीरो मिलेगा। इस तरीके से हम समझ सकते हैं। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे ये है, ये एरिया हमने बनाया, हमने ये एरिया बनाया और इसके इस तरीके से यहाँ से फील्ड पास हो रही है। क्योंकि इस एरिया के अंदर से कोई भी फील्ड लाइन पास नहीं हो रही है, तो फिर वही बात कि यहाँ पर फ्लक्स क्या होने वाला है, ज़ीरो होने वाला है, ठीक है।
तो इस तरीके से हम ये बातें कर सकते हैं। अच्छा, किसी भी क्लोज सरफेस से जो बाहर की ओर जाने वाला फ्लक्स जो होगा वो होगा पॉजिटिव, और अंदर की ओर जाने वाला फ्लक्स जो होगा वो होगा नेगेटिव। तो भाई आज के लिए इस लेक्चर में यहीं तक रखते हैं। थोड़ा बहुत जो भी है बेहतर है, और रिस्पॉन्स ज़रूर देते रही भाई, किस तरीके से वीडियो लग रहा है, कुछ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, ये ज़रूर बताते रहो। और कुछ चीज़ समझ में ना आती हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में हमें बताओ, बिल्कुल बताओ, बेझिझक बताओ। हम चीज़ों को और ज़्यादा साफ़ करके क्लैरिफाई करके आपके सामने लाएंगे। और हो सकता है चीज़ें क्लास इस तरीके से ना हो करके आने वाले टाइम में जल्दी लाइव हो। तो तब तक के लिए भाई पढ़ते रहो मस्त होके एकदम झकाझक, और घर पे टिके ही रहो, क्योंकि कोरोना का मामला ज़्यादा हो रहा है तो अभी तक टिके रहो। लॉकडाउन भी बढ़ गया है, बस घर रहो, पढ़ते रहो, खाओ पियो, मौज करो, ऐश करो, और टेंशन तो लेना ही मत बिल्कुल। बाकी हमारे चैनल को जितना ज़्यादा से ज़्यादा है वो शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्रिप्शन मिले तो उसमें हमारा ही भला होना चाहिए ना। हाँ ठीक है, थैंक यू वेरी मच।